इसके अन्य फाइदों के बारे में त्वचा पाने के लिए एलोविरा जेल का इस्तहमाल करना चाहिए रूजानराद को सुने से पहले स्किन पर जेल लगाएं इस बात का ध्यान रखें कि आपकी त्वचा सاف होनी चाहिए यानि क्लीन्स करने के बाद ही चहरे पर जेल लगाएं ताकि ये स्किन में अच्छी से एब्जॉब हो जाएं गुलाब जल के साथ अलोवेरा मिक्स करके लगाने का फायदा दोस्तों गुलाब जल का इस्तिमाल तवचा पर किया जाता है इसके उप्योग से स्किन को कई तरह के फायदे मिलते हैं आप सौट स्किन पाने के लिए अलोवेरा जल में गुलाब जल मिक्स करके चहरे पर लगा सकती है दो चमच अलोवेरा जल में गुलाब जल की कुछ बूंदे मिलाएं साफ हातों से इस पेस्ट को अपनी चहरे पर लगाएं जब ये पेस्ट सूख जाए तब पानी से अपना चहरा धोले हफते में दो से तीन बार चहरे पर ये मिश्रन लगाने से स्किन मुलायम होने लगती है दोस्तों चहरे पर पिंपल्स के कारण डाग स्पोर्ट्स हो जाते हैं खास तोर पर जब जब जबरदस्ती पिंपल्स को फोड़ा जाएं डाग स्पोर्ट्स को हलका करने के लिए अलोवेरा जल का इस्तिमाल कर सकते हैं अलोवेरा जल में दो बूंद विटामिन E ओल और पांच बूंद नीमू के रसकी मिलाएं इस पेस्ट को दाग वाली जगह पर लगाएं हफते में दो बार चहरे पर इस तरह से अलोवेरा जल लगाने से डाग स्पोर्ट्स हलके हो सकते हैं इसके अलावा दोस्तों रात में चहरे पर इलोवेरा जल लगाने से स्किन हाइडरेट रहती है जिहां दोस्तों इलोवेरा जल में पानी होता है पानी स्किन के साथ साथ शरीर को भी हाइडरेट करने का काम करता है ड्राइ स्किन पर अलोवेरा जल लगाने से तवचा सॉफ्ट होने लगेगी तो चलिए आप आपको बताते हैं कि आखिर घर पर कैसे बनाएं अलोवेरा जल बाजार से अलोवेरा जल खरीदने के बजाए आप घर पर भी इसे बना सकती हैं इसके लिए पौधे को तोड़ ले अब चम्मच की मदद से इसमें से जल निकाले अब जल को मिक्सी में पीच ले लीजे बन गया होममेड अलोवेरा जल तो दोस्तो ऐसी ही रोचक जानकारियां हासिल करने के लिए देखते रहे हमारा शो फैमिली गुरू धन्यवाद